SIP में इन्वेस्ट करें या lumpsum में इन्वेस्ट करें, वन टाइम इन्वेस्ट करें या सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान लें, किसमें आपको ज़्यादा फायदा है, कौन सा आपको अमीर बनाएगा, जानेंगे इस वीडियो में। अंत तक देखते रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको पता है हम लोग प्लान योर वर्ल्ड पे आपके लिए प्रोग्राम रन करते हैं, मनी आईक्यू क्लास, जो कि ट्यूसडे से थर्सडे तक चलती है, शाम को साढ़े सात बजे से मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में। अलग अलग वीडियोस को देख करके सीखने से बढ़िया है कि आप अपनी पाँच साल की लर्निंग एक बार में एक जगह पे सही तरीके से कर सकते हैं। सो लाइव सेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से अपना सीट बुक कर सकते हैं। चलते हैं वीडियो में हम लोग आगे। क्या डिफरेंस है कि जब हम बात करते हैं एक SIP और एक lumpsum इन्वेस्टमेंट की, किस बात पर डिपेंड करता है कि आपको SIP में इन्वेस्ट करना चाहिए या आपको lumpsum रुपए में इन्वेस्ट करना चाहिए। देखिए, सबसे पहले जान लेते हैं कि SIP क्या है। शेयर बाजार में अनिश्चितता है, आपका पैसा कैसे ऊपर बढ़ेगा, रोलर कोस्टर नहीं पता। शेयर बाजार है क्या? आप अगर mutual fund में SIP कर रहे हैं, SIP के दो कारण हो सकते हैं। एक, एक कारण हो सकता है कि जो मार्केट की वॉलेटिलिटी है, जो मार्केट में वॉलेटाइल मार्केट है, उतार चढ़ाव है, आपको बर्दाश्त नहीं है। आपने आज एक साथ एक मुश्त एक लाख रुपया इन्वेस्ट कर दिया, आप दस लाख इन्वेस्ट कर दिया और आपको नहीं पता कि कल क्या होने वाला है। सो आप क्या करते हैं, टुकड़ों में इसको इन्वेस्ट करते हैं, हर महीने थोड़ा थोड़ा अमाउंट, ताकि आपको एवरेज प्राइस मिल जाए खरीदते वक्त। और चूंकि आप ये इन्वेस्टमेंट कम से कम अगर शेयर मार्केट से रिलेटेड इक्विटी फंड में ले रहे हैं, चूंकि रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, तो आप इसमें कम से कम फाइव इयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं, इससे कम के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट बनता ही नहीं है। अब दूसरी बात यह आती है कि आप क्यों निवेश कर रहे हैं, आप कर रहे हैं ग्रोथ के लिए, इनकम के लिए, क्यों? सो, अब आपका मुद्दा यह है ओवरऑल कि आपको lumpsum पैसा लगाना है या आपको SIP करनी है कि टुकड़ों में। तो SIP का क्या फायदा हुआ? जब आप SIP करते हैं, इसका एक रीजन तो हुआ कि ये वॉलेटाइल है मार्केट। दूसरा रीजन क्या है, आपके पास ओवरऑल पैसा ही कम है। आप कहेंगे विप्लव मेरे पास थोड़ी एक साथ बीस लाख रुपया है, पांच लाख रुपया है कि मैं आज जा करके पैसा डाल दूं। सो मेरे पास तो हर महीने थोड़ी थोड़ी सेविंग्स है। सो आप टुकड़ों में पैसा इन्वेस्ट करते जाते हैं, थोड़ा थोड़ा पैसा हर महीने, और इससे आपको मिलता है एवरेज प्राइस कम। बाजार में पैसा लगाते क्यों हैं? अगर आपने कम प्राइसेस में इसको लिया है, एवरेज प्राइस आपकी कम है, आपको पता है कि शेयर बाजार लास्टली तो ऊपर ही जाना है, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था पे, इकोनॉमी पे आपको यकीन है। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप इसमें पैसा ही नहीं डालते।
सो, आपने क्या किया, अच्छे अच्छे पोर्टफोलियो, एक आपने पोर्टफोलियो लिया है किसी भी mutual fund की स्कीम को खरीदा तो आप बेसिकली पूरा पोर्टफोलियो खरीदते हैं। सो ये पोर्टफोलियो में आप यूनिट्स कलेक्ट कर रहे हैं और आप 10 साल में शेयर बाजार में इसकी वैल्यू बहुत अच्छी हो गई, इसलिए आप एक औसत प्राइस पे इसको खरीद रहे हैं। ये तो हो गया SIP. Lumpsum, अगर मुझे पता है कि मार्केट नीचे है, अव्वल तो ये बात किसी को पता नहीं होती कि मार्केट नीचे है या ऊपर, इसके जो न्यूनतम दर है और जो पीक है, लोएस्ट एंड बॉटम, जो बॉटम एंड पीक, ये प्रिडिक्ट करना it is next to impossible. जिन लोगों का हो जाता है वो तुक्का है, तुक्का मात्र। दूसरा, जो इस बात को क्लेम करते हैं वो क्लेम करने की बजाय वो अपना काम कर लें, बहुत अच्छा है। मुझे इसके बारे में इतना ही पता है कि ये टाइम करना इम्पॉसिबल है। दूसरी बात यह आती है कि अगर आपको यकीन है तो आपने पैसा डाल दिया, आपको लगा भाई ये जो एरिया है यहाँ पे बिल्कुल नीचे है मार्केट, ये आपको लगा, ये तो वक्त बताएगा कि वो नीचे है या ऊपर है, तो आपने यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिया, बाद में जो भी रोलर कोस्टर राइड है उस तरह से चलेगा। सो it depends. अब अगली बात क्या आती है, आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन क्या है। मान लीजिए ये किसको सूट करेगा, lumpsum किसको सूट करेगा आपका, किसको lumpsum सूट करेगा और किसको SIP सूट करेगा। अगर आपका पैसा अगले 20 साल के लिए है, दादाजी ने कहा मैं अपने पोते के लिए पैसा इन्वेस्ट करना चाहता हूं, 20 साल बाद पोते को मिल जाए, ठीक है भाई lumpsum कर दीजिए, कोई इशू ही नहीं है उस पार्ट पे। लेकिन अगर आपको पैसा आपके पास कम है तो SIP ही सूट करेगा। दूसरी बात, आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन क्या कहती है, क्या आपके पास पैसा बहुत है, आप lumpsum और SIP कैसे डिसाइड करेंगे, इसके लिए आपको सिंपल सा फाइनेंशियल प्लानिंग के प्रोसेस को ही फॉलो करना चाहिए। आपको अपनी प्रोफाइल चेक करनी चाहिए, अपने इन्वेस्टमेंट को गोल बेस्ड करना चाहिए। आपके पास में अगर बच्चों की एजुकेशन 10 साल की है तो आप 10 साल के लिए SIP करते हैं। आपके पास में कोई गोल है जो 15 साल का है, आप स्कीम सिलेक्शन इसके बेसिस पे करते हैं। ऐसा थोड़ी हो सकता है कि मैंने 2 साल के लिए कोई पैसा लगा दिया और मैंने सोचा कि बड़ी अच्छी स्कीम है, भले वो स्टेट बैंक की हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप ध्यान रखिएगा, mutual fund के अंदर ये प्योरली चलता है सिर्फ और सिर्फ शेयर बाजार के हिसाब से, जो equity funds है। इसका किसी बैंक की गारंटी से कोई लेना देना नहीं है और ये ऐसा नहीं है कि आपने एक बार पैसा डाल दिया तो सिर्फ बढ़ के ही मिलेगा। अर्थव्यवस्था में पैसा लगा हुआ है आपका, अगर इकोनॉमी ग्रो कर रही है तो ही आएगा। अगर किसी टाइम पे कोई ऐसी बात हो जाए जिससे कि ऊपर नीचे हो मार्केट, तो आपकी वैल्यूएशन भी ऊपर नीचे होंगी।
सो, जब भी इन निवेश करें सिर्फ एक बात का ध्यान रखें, लंबे समय का पैसा डालें उसमें और इमरजेंसी का पैसा पूरी तरह से सुरक्षित रखिए, ताकि कभी अगर ऐसी संभावना आए कि आपको पैसे की अर्जेंटली ज़रूरत है तो आप जो पैसा आप अलग सुरक्षित रखते हैं उसी को निकालिए। सो SIP और lumpsum आपकी सिचुएशन पे ही डिपेंड करता है। सिंपली अगर आप अपने एडवाइज़र बनना चाहें, आपको लगता है कि दुनिया में कोई और आपके अलावा आपका फाइनेंस नहीं संभाल सकता और ना आप इतना डेटा किसी को शेयर कर सकते हैं, सो आप हमारी वेबसाइट पे जाकर के अपना सीट बुक कर सकते हैं लाइव सेशन का। वहाँ पे आप तीन दिन में बहुत ज़्यादा लर्निंग लेते हैं डायरेक्टली हमारे साथ, और लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप सीट बुक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है।